देखी फ्रेंट्स हमने यहां तक बुनाई कर ली है अब हम इसके गले का हिस्सा बनाएंगे तो हमारा छड़ यहां पे है और हमें बुनाई यहां से स्टार्ट करना होगा तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि तो अब हम 19 फंदे इस सराई में चढ़ा लेंगे बिना बुने हुए हम 19 फंदे दूसरी सराई में चढ़ा लेंगे अब हम बिना बुने 19 फंदे को दूसरी सराई में कर लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदा, सुला, सत्रा, अठारा और 19 अब हम यहाँ पे अपना उन लगाएंगे और अब सभी फंदो को उल्टा बुनेंगे हमको यह पूरा लाइन उल्टा बुनते हुए कंप्लेट करना है तो पूरी लाइन कंप्लेट करके मैं आपको दिखाते हूँ हमें यह पूरा राउंड कंप्लेट करना है उल्टा बुनते हुए वापस हमको यहीं पे आना है तेखिए फ्रैंस हमने उल्टा उल्टा बुनते हुए लाइन कम्प्लेट कर दिया है हमने यहां से स्टार्ट क्या था और वापस हम यहीं पर आ गया है तो अब क्या करेंगे कि धागे को दूसरी तरफ कीजिए और इस फंदे को ऐसे हम चेंज कर देंगे देखिए यह वाला इधर का इस सलाई का फंदा इस सलाई पर हमने कर लिया है और दूसरी सलाई का फंदा पहली सलाई पर और अब हम ऐसे सर्कुलर ना बिनके अब हम यहीं से पलट जाएंगे अब हम देखिए रॉंग साइड में आ गया है और अब यहां पर हम अपना सेकंडरी कलर अटैच करेंगे यहां पर हम अपना सेकंडरी कलर अटैच करेंगे और सभी फंदों को उल्टा बनेंगे करेंगे सबी फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे देखिए फ्रेंट्स हमने उल्टा बुनते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट कर ली अब हम सामने की तरफ हैं सबी फंदों को हम उल्टा बुनना है पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे उनको भुमा कर वापस अपनी तरफ लाएंगे और शेज फंदों को हम उल्टा बुनेंगे शेज फंदों को हम उल्टा बुनते हुए लाइन कम्प्लीट करेंगे तो देखिए फ्रैंट्स उल्टा बुनते हुए हमने पूरी लाइन कम्प्लीट कर दी लास्ट फंदे को हम सीधा बुनेंगे लास्ट फंदे को हम सीधा बनेंगे और फिर यहीं से हम पलट जाएंगे और अब हम अपने और वाइट कलर से सबी फंदे उल्टा बनेंगे अब हम रांग साइड में हैं और सबी फंदे उल्टा बनेंगे देखिए फ्रैंस उल्टा बुनते हुए मैंने पूरी लाइन कम्प्लेट कर दी अब फिर हम राइट साइड में हैं पहले फंदे को स्लिप करेंगे उनको अपनी तरफ करेंगे और सारे फंदो को उल्टा बुन लेगे तो देखिए फ्रैंस उल्टा उल्टा बुनते हुए हमने लाइन कम्प्लेट कर दिया अब हमें इस उनका कोई काम नहीं है तो इसे हम काट देंगे और गाट लगा लेंगे अब हम दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुनते हुए दस लाइन कम्प्लेट करेंगे तो दस लाइन कम्प्लेट करके मैं आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रेंट्स दस लाइन कम्प्लेट हो गया है जिससे पांच उल्टे फंदो की धारिया आ गई हैं एक दो तीन चार पांच और हम रॉंग साइड में हैं तो अब हम क्या करेंगे कि पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे नेक्स्ट फंदे को हम सीधा बुनेंगे उन अपनी और अगले फंदे को उल्टा उन दूसरी और अगले फंदे को सीधा उन अपनी और नेक्स्ट फंदा उल्टा यानि एक फंदे को हम सीधा बुनेंगे और एक फंदे को उल्टा बुनेंगे एक फंदे को सीधा एक फंदे को उल्टा बुनते हुए पुरी line complete कर ले दे तो मैं line complete करके आपको दिखाती हूँ देखिए फ्रण्स एक फंदा सिधा, एक फंदा उल्टा बुनते हुए मैंने पुरी line complete कर ले अब हम wrong side हम right side में है तो सीदे फंदे को हम सीधा बुन लेंगे पहले फंदे को skip कर लेंगे उन अपनी और करेंगे उल्टे फंदे को हमें बुर्णा नहीं है इसे स्लिप करना है उन दूसरी और करना है और सीधे वाले फंदे को हम सीधा बुर्णा है उन अपनी और देखिए अगला फंदा उल्टा है तो इसे हमें बुर्णा नहीं है स्लिप करना है उन दूसरी और सी तो सभी उल्टे फंदे को हम स्लिप कर लेंगे और सीधे फंदे को सीधा बुनते हुए लाइन कंप्लेट कर लेंगे उल्टे फंदे को स्लिप करना है सीधे फंदे को सीधा बुनना है उन अपनी और उल्टे वाले फंदे को स्लिप करना है उन दूसरी और सीधे फंदे को सीधा बुंदे देखिए फ्रैंड सीधे को सीधा बुंदे और उल्टे फंदे को स्लिप करते हुए लाइन पूरी कर दी गई है अब हम रॉंग साइड में हैं और रॉंग साइड से भी हम उल्टे फंदे को स्लिप करेंगे और सीधे वाले फंदे को सीधा बुंदे उन अपनी और उल्टे फंदे को स्लिप करेंगे उन दूसरी और सीधे फंदे को सीधा बुंदे उन अपनी ओर इल्ट sticking को करेंगे उन दुसरी ओर फिप करनें तो इल्टे फण को सिद्धा करते हुले और सीधे वाले को सिद्धा भुंते हुए पूरी लाइन कमप्लीट कर ले जाए खिश चोले कर सो लाइन कमपलीट करके मैं आपको दिखाते हूं देखिए फ्रेंट उल्टे तरफ से भी एक फंदा सीधा और उल्टे वाले फंदे को स्लिप करते हुए लाइन कम्प्लेट कर ली गई है अब हम धागे को थोड़ा लंबा काटेंगे क्योंकि अब हमें यहां सिलाई करनी है और फिर सुई में धागा डालेंगे देखिए फ्रेंट पहले हम ऐसे सीधे वाले फंदे में स्लाई डालेंगे फिर उल्टे वाले फंदे में ऐसे स्लाई की तरफ ऐसे स्लाई डालेंगे फिर इन दोनों को ऐसे खीच लेंगे अब वापस हम फिर पहले फंदे में ये सीधे वाले फंदे में और देखिए ये सीधा फंदा है तो इसमें ऐसे सलाई के अपोजिट डिरेक्शन में ऐसे सुई जालेंगे और इसे खिच लेंगे अब देखिए इधर से जो उल्टा फंदा था देखिए साइड से सीधा है तो इसमें ऐसे ऊपर की तरफ से सुई जालेंगे और सलाई के डिरेक्शन में ये जो उल्टा फंदा है उसे सलाई के डिरेक्शन में ऐसे डालेंगे और फिर खिच लेंगे अब देखियें यहां पर सीधा फंदה है तो इसमें ऐसे ऊपर से डालें। और जो सीधा फंदा स्राई में लगा हुआ है उसमें स्राई के अपोजित डिरेक्शन में सुई डालें तो इसे किष लेंगे। इसे उपर स्वाइब दालेंगे और जो इसे खेच लेंगे एड़े, से खेच. एड़े, से खेच्छ. एड़े, से खेच. एड़े, Corn च Microsoft. झाल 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 तो देखिए फ्रांस ये कुछ इस तरह बनके त्यार हुआ है अब हमें इसकी सिलाई करनी है साइड की सिलाई करनी है और थुरा सा क्रोशिय का काम करना है अब हम इसको उल्टा कर लेंगे और देखिए यहां साइड में जो धागे बचे हुए है इसको हम काट लेंगे और सुई में डाल लेंगे अब हम इसकी सिलाई कर लेंगे अब हम इसकी सिलाई करना है अब हम इसकी सिलाई करना है झाल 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 तो देखिये फ्रेंस फ्रॉक बन के त्यार है आशा है आपको पसंदाया होगा झाल